हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करेंगे जो JEE mains के अभी एग्जाम्स हुए आपके, उसमें फर्स्ट फेब का जो शिफ्ट 2 के पेपर थे उनको डिस्कस करेंगे। तो मैं केमिस्ट्री के क्वेश्चंस को एक एक करके भी डिस्कस करते हैं। तो जो फर्स्ट क्वेश्चन था आपके पास, question number 31, basically periodic tables का एक क्वेश्चन था। इसमें बोला कि for electron gain enthalpies of the elements denoted जो भी सिंबल है उसका the incorrect option is. तो इसने इनकरेक्ट ऑप्शन पूछा है। ये जो क्वेश्चन है पूरा का पूरा एनसीईआरटी बेस्ड है। जो एनसीईआरटी में डाटा दे रखा है इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी का, उसी के ऊपर ये क्वेश्चन पूरा का पूरा फ्रेम किया गया है। तो मैं एक बार आपको पूरा डाटा बताता हूँ कि इसमें जो आपके पास डाटा है इन सभी एलिमेंट्स के लिए वो क्या क्या डाटा है। जैसे अगर मैं बात करता हूँ फ्लोरीन की, तो उसके लिए अगर मैं बात करूँ delta EGH electron gain enthalpy की, तो वो होती है -328, ठीक है। क्लोरीन के लिए जो ये डाटा होता है ये होता है -349। अब अगर मैं इनको कंपेयर करता हूँ तो कंपेयर करने पर मैं देखूंगा कि जब अगर मैं नेगेटिव में बात करता हूँ तो जो 328 वैल्यू होती है वो नेगेटिव में बढ़ी रहेगी एज कंपेयर टू -349, ठीक है। तो इसलिए आपके पास जो एग्जैक्ट ऑर्डर है वो क्या होगा, फ्लोरीन की वैल्यू क्या आएगी, ज्यादा आएगी EGH of chlorine से, ठीक है। और अगर मैं बात करता हूँ आयोडीन की, और दूसरा एलिमेंट आपके पास था एस्टेटाइन। आयोडीन के केस में आपके पास ये डाटा होता है -295 और इसके केस में डाटा होता है -270, ठीक है। तो सेम तरीके से हम क्या करेंगे यहाँ पे, जो delta EGH electron gain enthalpy है एस्टेटाइन की, वो आपके पास ज्यादा होगी एज कंपेयर टू आयोडीन, ठीक है। थर्ड आपके पास सल्फर दे रखा है, सेलेनियम दे रखे हैं। सल्फर के लिए जो डाटा होता है ये होता है -200 और ये होगा -195। सिमिलरली डाटा को अगर कंपेयर करते हैं, डाटा यहाँ पे आपको नेगेटिव साइन के साथ कंपेयर करना है, ठीक है। तो उस केस में जो इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी होगी आपके पास <clears throat> sulphur की कम होगी आपके पास electron gain enthalpy as compare to selenium. लेकिन जो ऑप्शन 3 आपको दे रखा है उसमें सल्फर की वैल्यू ज्यादा दी हुई है, इसका मतलब ये ऑप्शन कैसा होगा हमारे पास, इनकरेक्ट होगा। तो मेरे पास इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर 3 क्या होगा, करेक्ट होगा। जो बाकी दो एलिमेंट्स हैं उनकी बात कर लेते हैं। उनके लिए जो डाटा आपके पास वो होता है -190 और -174। सिमिलरली मेरे पास इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी जो होगी उसका ऑर्डर ऐसा कुछ आएगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का मेरा जो ऑप्शन 3 आएगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास क्वेश्चन नंबर 32, ठीक है। ऑर्गेनिक की बड़ी फेमस रिएक्शन है, आपने पढ़ा भी होगा, जब एस्पिरिन की फॉर्मेशन करते हैं सैलिसाइक्लिक एसिड से, तो ये वही रिएक्शन आपको दे रखी है, ठीक है। तो इसमें जो कंपाउंड है आपके पास, जो रिएक्टेंट आपको दे रखा है वो दे रखा है आपको सैलिसाइक्लिक एसिड।
या सैलिसाइलिक एसिड। आपको पता है कि जब भी किसी कार्बोक्सिलिक एसिड के साथ आप अल्कोहल को डालोगे, जैसे यहाँ पे उसने मिथेनॉल डाला है एसिडिक मीडियम में और हीट करेंगे तो एस्टेरिफिकेशन रिएक्शन होती है। अगर एस्टेरिफिकेशन रिएक्शन होगी तो आपके पास एस्टर बनेगा, तो जो आपका कंपाउंड आएगा प्रोडक्ट साइड में वो कुछ ऐसा बनेगा, C double bond O O CS। ठीक है, तो मेरे पास जो ये रिएक्टेंट दे रखा है मुझे सैलिसिलिक एसिड, उससे ये कंपाउंड मेरे पास जो इधर की तरफ बना हुआ है ये दे रखा है। तो मेरे पास वाई क्या होगा, मेरे पास methanol in presence of acidic medium. दूसरी तरफ फिनोल में अगर देखो, दूसरी तरफ जो बना रखा अपने पास ये वाला प्रोडक्ट मिल जाएगा CH3 C double bond O, तो एनहाइड्राइड फॉर्म एसिटिक एसिड की। ठीक है, इसकी फिनोल के सेंटर पे रिएक्शन होगी, उसके बाद आपके पास ये प्रोडक्ट बन जाएगा। ये तो बिल्कुल ही बहुत ही सिंपल सी रिएक्शन थी, क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चन जो हम देखेंगे ये भी एनसीईआरटी बेस्ड रिएक्शन है, उसमें भी इस चीज में डाला हुआ उन्होंने। और ये तो आपके पास आ जाएगा, इधर से अगर मैं रिएक्शन कराता हूँ तो OCO CH3 और इधर आ जाएगा COOH। ठीक है, तो ये बन जाएगा आपके पास। तो इसमें भी आपको साफ क्लियर दिख रहा है कि जो ऑप्शन 3 होगा वो करेक्ट होगा। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो था आपके पास, इसको डिस्कस करते हैं। इस क्वेश्चन में देखो उन्होंने बोला है कि Cu+2 in water is more stable than Cu+। आपको पता है कि कोई भी कैटायन जो होगा वो स्टेबिलिटी किस बेस पे आएगी, उसकी हाइड्रेशन के बेस पे आएगी। और अगर मैं बात करूँ हाइड्रेशन एनर्जी की, तो जो भी हाइड्रेशन एनर्जी होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होती है चार्ज के, या मैं लिखूँ इसको E by R ratio पे डिपेंड करती है। जितना चार्ज ज्यादा होगा कैटायन पे उतनी उसकी हाइड्रेशन एनर्जी ज्यादा होगी। ठीक है, और जितना साइज कम होगा उसके हिसाब से हम देखते हैं। अब यहाँ पे तो सिंपल से है Cu+2 और Cu+1, तो चार्ज मेरे पास Cu+2 पे ज्यादा चार्ज, अगर चार्ज Cu+ पे ज्यादा होगा तो इसकी हाइड्रेशन एनर्जी भी जो मेरे पास होगी वो Cu+2 की ज्यादा होगी as compare to Cu+1। और जितनी हाइड्रेशन एनर्जी ज्यादा होती है वो रिलीज होती है तो उसकी स्टेबिलिटी क्या आएगी, उतनी ज्यादा आएगी। इसका मतलब दोस्त मेरे पास असर्शन है वो तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन जो मेरे पास रीजन है मेरे पास वो इनकरेक्ट है। वो कह रहा है कि enthalpy of hydration for Cu+2 is much less than that of Cu+, लेकिन ये तो अपोजिट है। इसका मतलब A ठीक है लेकिन R जो क्या है मेरे पास इनकरेक्ट है। तो इसका ऑप्शन कौन सा आएगा आपके पास, 4। ठीक है, अब उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The starting material for convenient preparation of deuterated hydrogen peroxide D2O2 is, ठीक है, इन लेबोरेटरी is, तो आपसे ये पूछा है तो लेबोरेटरी के अंदर D2O2 की प्रिपरेशन की रिएक्शन पूछी है। एनसीईआरटी में बिल्कुल मेंशन करके दी हुई है कि लेबोरेटरी में आप जो कंपाउंड की बनाते हो आप इस D2O2 को, वो इस रिएक्शन से बनता है। ठीक है, ये आपके पास सॉलिड फॉर्म में रहेगा। इसमें हम D2O डालते हैं लिक्विड फॉर्म के अंदर, इनकी जब रिएक्शन होती है तो वहां से कुछ ऐसा कंपाउंड बनेगा।
ये reaction as it is NCERT के अंदर दे रखी है, ठीक है, D2O2 liquid form के अंदर, ठीक है। तो इसका तो सिंपल है कि जो ऑप्शन 1 है आपके पास वो आएगा, ठीक है। हाइड्रोजन चैप्टर के अंदर ये रिएक्शन दी हुई है, इसका जो ऑप्शन 1 आएगा वो करेक्ट होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन को हम डिस्कस करते हैं, जो कि अपने पास क्वेश्चन नंबर 35। इसमें बोला है कि जो दो कंपाउंड आपको दे रखे हैं, जैसे ये मेरे पास हाइड्रोजन है और ये सिमिलरली कंपाउंड दे रखा है जिसमें आपके पास दोनों तरफ फ्लोरीन, ठीक है। और आपसे बॉन्ड लेंथ उन्होंने कंपेयर करवाई है। फॉर एग्जांपल मैं लिख लेता हूँ कि ये जो बॉन्ड लेंथ मेरे पास ए है, इसके केस में बी है, ये सी है मेरे पास और ये मेरे पास बॉन्ड लेंथ डी है। तो जो बैंड रूल होता है वो ये बोलता है कि जितनी किसी भी एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होगी उस बॉन्ड में परसेंटेज एस करेक्टर क्या होगा, कम होगा। जो ओवरऑल परसेंटेज एस करेक्टर रहता है वो तो सेम ही रहता है आपके पास। तो अगर एक बॉन्ड में परसेंटेज एस करेक्टर घटेगा तो दूसरे में इंक्रीज हो जाएगा। जैसे यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो मेरे पास है वो फ्लोरीन की ज्यादा हाइड्रोजन से, इसका मतलब ये होगा कि जो परसेंटेज एस करेक्टर आएगा वो आपके पास अगर मैं कंपेयर करना चाहूँ तो OF bond में कम होगा as compare to OH bond, ठीक है। अगर परसेंटेज एस करेक्टर जो होता है वो बॉन्ड लेंथ की क्या होता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, 1 अपॉन बॉन्ड लेंथ, ठीक है। अगर परसेंटेज एस करेक्टर आपके पास OH बॉन्ड में ज्यादा है तो हम क्या बोलेंगे, आपके पास इसकी बॉन्ड लेंथ क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो अगर मैं बॉन्ड लेंथ का ऑर्डर लिखूं तो मेरे पास जो आएगी वो सी की कम आएगी एज कंपेयर टू डी, ठीक है। इसका मतलब जो मेरे पास वाई है, जो वाई वर्ड है वो तो मेरे पास होगा शॉर्टर, ठीक है। अब बात करते हैं हम जो हमारे कंपैरिजन के लिए जो ओ बॉन्ड लेंथ कंपेयर करते हैं। अब देखो अगर सी बॉन्ड के अंदर परसेंटेज एस करेक्टर ज्यादा है तो ओ बॉन्ड जो आपके पास ये जो ए बॉन्ड है इसमें परसेंटेज एस करेक्टर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। अगर percentage S character A bond में कम होगा, अगर मैं लिखूं यहाँ पे परसेंटेज एस करेक्टर, तो उसका कुछ ऑर्डर क्या आएगा मेरे पास कि ए के केस में क्या होगा, कम हो जाएगा और बी के केस में ज्यादा होगा, ठीक है। तो ऐसा करके लिखेंगे तो हम जो बॉन्ड लेंथ का ऑर्डर क्या आ जाएगा मेरे पास, बॉन्ड लेंथ जो आएगी मेरे पास वो ए की ज्यादा आएगी एज कंपेयर टू बी। तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, जो मेरे पास एक्स वर्ड आएगा वो क्या आएगा, लॉन्गर, ठीक है। तो एक्स लॉन्गर और वाई क्या होगा, शॉर्टर। तो ऑप्शन 4 क्या है मेरे पास वो बिल्कुल करेक्ट है इस केस में, ठीक है। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 36 पे। बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज आपसे पूछी है। तो आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज कौन सी होती है, जिनमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आपके पास सेम होते हैं। Isoelectronic species having same number of electrons, having same number of electrons, ठीक है। अब इसमें अगर आप देखोगे तो थर्ड ऑप्शन जो आपके पास वो करेक्ट है। इसमें simple number of electrons count करना है भाई, K plus अगर आएगा उसमें भी 18 इलेक्ट्रॉन है, Cl minus में भी 18 इलेक्ट्रॉन है, कैल्शियम +2 एटॉमिक नंबर 20 होता है, +2 18 इलेक्ट्रॉन है, स्कैंडियम +3 इसमें भी कितने आएंगे, 18 इलेक्ट्रॉन्स आएंगे। जो ऑप्शन 3 है वो मेरे पास वो करेक्ट है। बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन था, आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज मतलब जिसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन सेम होते हैं, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे <clears throat> 37। इसमें बोला उसने the effect of addition of helium gas to the following reaction in equilibrium state. अब इस क्वेश्चन में क्या है ना, उसने कंडीशन को मेंशन नहीं किया ना, तो अब हम अपन जो पढ़ते हैं इनर्ट गैस को दो कंडीशन पे देखते हैं, या तो कांस्टेंट प्रेशर पे होना चाहिए या कांस्टेंट वॉल्यूम पे होना चाहिए, लेकिन ना तो उसने कांस्टेंट प्रेशर बोला ना कांस्टेंट वॉल्यूम बोला, ठीक है। अब बिना कंडीशन को स्पेसिफाई किए अगर हम देखते हैं, अगर मान लो मैं पहले कंडीशन लेकर चलता हूँ कांस्टेंट वॉल्यूम, ठीक है, और एक दूसरी कंडीशन क्या होती है मेरे पास, कांस्टेंट प्रेशर। अगर कोई एक कंडीशन फिक्स करता तो हम बता पाते कि भाई ये इस सिनेरियो में ये ऑप्शन आएगा। अगर आपने इसमें ऑप्शन 4 भी सही आएगा और ऑप्शन 1 भी मेरे पास सही आएगा, तो ये क्वेश्चन अगर हम देखें तो ये कैसा क्वेश्चन आपके पास, इनकम्प्लीट क्वेश्चन, इनकम्प्लीट क्वेश्चन, ठीक है। ये आपके पास कैसा होगा, इनकम्प्लीट क्वेश्चन, क्योंकि इसमें ऑप्शन 1 और 4 दोनों ही सही है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 38। 38 भी जो क्वेश्चन आपके पास है ये भी डायरेक्ट डाटाबेस क्वेश्चन है, एनसीईआरटी से बिल्कुल उठाया गया क्वेश्चन है, पी ब्लॉक से। जैसे इसमें अगर मैं बात करूं, बॉन्ड दे रखे हैं आपको, CC bond, silicon silicon bond, germanium germanium bond और ये SN SN। अगर मैं इनकी बॉन्ड एंथैल्पी का डाटा अगर मैं लिखता हूँ तो इसके लिए होता है 348, इसके लिए होता है 297, ये होता है 260 और आपके पास ये होता है 240। ये सारा का सारा बॉन्ड एंथैल्पी का डाटा किलो जूल पर मोल, ठीक है। ये आपके पास बॉन्ड हो गया इधर और ये मेरे पास बॉन्ड एनर्जी, ठीक है। तो बॉन्ड एनर्जी का जो डाटा आपके पास ये पूरा का पूरा एनसीईआरटी में दिया हुआ तो सेम ऑर्डर ही चलेगा। तो इसका सिंपल सा हमें दिख रहा है कि जितना बॉन्ड एनर्जी ज्यादा उतना ही आपके पास बॉन्ड स्ट्रॉन्ग होता है, ठीक है। तो डायरेक्ट ऑप्शन 4 जो होगा मेरे पास वो सही होगा। मूव करते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The industrial activity held least responsible for global warming is. ये भी पॉल्यूशन जो चैप्टर अपना है, इन्वायरमेंटल केमिस्ट्री वाला जो चैप्टर है, उसमें एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन आपके पास। इसमें भी जो ऑप्शन नंबर 1 है वो बिल्कुल सही है कि जो यूरिया का हम प्रोडक्शन करते हैं इंडस्ट्रियली वो सबसे लीस्ट क्या करते हैं ग्लोबल वार्मिंग के लिए रेस्पॉन्सिबल होती है, क्योंकि उसमें जो CO2 gas निकलती है वो होती नहीं, हम CO2 को तो कंज्यूम कराते हैं उसके अंदर, अमोनिया के साथ रिएक्शन होती है उसकी CO2 gas के अंदर, तो वहां से यूरिया बनता है। भाई ग्लोबल वार्मिंग के लिए कौन सी गैस रेस्पॉन्सिबल है, CO2, CH4, ये मेजर कॉन्ट्रीब्यूशन है, लेकिन इसमें CO2 gas निकलती ही नहीं है, तो ये लीस्ट रिस्पॉन्सिबल है ग्लोबल वार्मिंग के लिए, ठीक है। तो इसका ऑप्शन कौन सा आएगा, फर्स्ट। इसका जो आंसर है वो ऑप्शन 1 जो होगा वो करेक्ट होगा, ठीक है। बिल्कुल स्टेटमेंट बेस्ड या फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है आपके पास। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 40 पे।
अब इसमें पूछा आपसे कि all structures given below are of vitamin C, most stable of them is. देखो इसमें आपको क्या करना था, बेसिकली सारे स्ट्रक्चर आप देखोगे 1 2 3 4 नियरली बिल्कुल सेम है, थोड़ा थोड़ा चेंज है इसमें, ठीक है। अब इसके अंदर क्या होगा आपके पास, जो ये मॉलिक्यूल है इसका जो वैसे तो करेक्ट मैं बता दूं आपको, ऑप्शन 3 जो है वो करेक्ट है। तो इस केस में क्या होगा, जो अगर ये जो मॉलिक्यूल है इस टाइप का एक मॉलिक्यूल दे रखा है आपको, ये OH है, ये भी OH है, इधर आपके पास कार्बोनिल ग्रुप है, डबल बॉन्ड हो, ये इधर OH, ये डैश पोजीशन, ठीक है। इसमें आपको क्या बना रखा है इन्होंने, इन डायोल फॉर्म बना रखी है, ठीक है। जो विटामिन सी की होती है आपके पास इन डायोल फॉर्म जो होती है वो मोस्ट स्टेबल होती है, ठीक है। इसलिए इसका जो करेक्ट आंसर आएगा वो आपके पास ऑप्शन नंबर 3 आएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर 3 जो होगा वो बिल्कुल सही होगा आपके पास, क्योंकि इसमें वैसे भी जो आपके पास कीटोन क्रिएट हुआ, जो मैं अगर बात करूँ इस कार्बोनिल ग्रुप की बात करूँ, ये कॉन्जुगेटेड सिस्टम में प्रेजेंट है, तो स्टेबिलिटी ऑब्वियस सी बात है और भी क्या रहेगी मॉलिक्यूल में ज्यादा रहेगी। तो विटामिन सी की जो इन डायोल फॉर्म है, क्योंकि आपका डायोल मतलब दो OH ग्रुप है, बीच में एल्कीन है और साथ में कॉन्जुगेशन में भी प्रेजेंट है, ठीक है। तो ये फॉर्म इसकी मोस्ट स्टेबल रहेगी आपके पास। क्वेश्चन नंबर आते हैं 41 पे, ये एस ब्लॉक का क्वेश्चन आपके पास। An aqueous solution of KOH when used for volumetric analysis, its concentration should be checked before the use. ठीक है, दूसरा, on aging KOH solution absorbs atmospheric CO2। हाँ देखो जो KOH होता है ना आपके पास, वो CO2 gas को और SO2 gas को एब्जॉर्ब करता है। आपने शायद इडियोमेट्री में भी पढ़ा होगा स्टेटसोमेट्री चैप्टर में। तो वो CO2 को एब्जॉर्ब करके एक कंपाउंड बनाता है KHCO3, potassium hydrogen carbonate. और ये जो कंपाउंड होता है ये कैसा रहता है, इनसोल्यूबल रहता है, ठीक है। इसका मतलब हमारी स्टेटमेंट are है वो तो बिल्कुल सही है, और दूसरा कह रहा है कि हमें उसकी जब वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस में यूज करना होता है तो हमें उसकी कंसंट्रेशन चेक करनी होती है। हाँ बिल्कुल सही बात है, क्योंकि ये CO2 को क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है, इसलिए हमें KOH को हर बार यूज करने से पहले उसकी कंसंट्रेशन को चेक करना पड़ता है। जो आपका A भी ठीक है और R भी ठीक है और R उसकी करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, ऑप्शन नंबर 2, ठीक है। तो जो ऑप्शन 2 आपके पास वो करेक्ट है, ऑप्शन 2 is correct, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 42, नेस्लर्स रिएजेंट। पहले तो ये तो फॉर्मूला बेस है, इसका फॉर्मूला क्या होता है आपने पढ़ा होगा, K2HgI4, ठीक है, K2HgI4। तो सामने दिख रहा है कि इसके अंदर पोटेशियम भी प्रेजेंट है, मरकरी भी प्रेजेंट है, आयोडीन भी प्रेजेंट है, लेकिन ऑक्सीजन जो आपके पास वो प्रेजेंट नहीं, ठीक है। तो आंसर क्या आ जाएगा इसका, ऑप्शन नंबर 3। बिल्कुल फैक्ट बेस्ड चीजें हैं ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 43, ये आपका सरफेस केमिस्ट्री से दिया है। In figure a straight line is given for Freundlich adsorption curve. देखो फ्रेंडलिच एडजॉर्प्शन के लिए अगर मैं इक्वेशन लिखता हूँ तो मेरे पास ऐसी कुछ इक्वेशन होती है, log k, ये इक्वेशन होती है, ठीक है। अगर इस इक्वेशन को अब मैं इससे रिलेट करता हूँ जो हमें दे रखी है, वो रिलेशन है, जो इक्वेशन है मेरे पास वो है y equal to 3x plus 2.505, ये दिया हुआ। तो अगर मैं इस इक्वेशन को 1 और 2 को मैं कंपेयर करता हूँ तो मेरे पास जो y by n है जो कि मेरे पास स्लोप है, ठीक है, उसकी जो मेरे पास वैल्यू आती है वो क्या आती है, 3 आती है। और जो अगर मैं बात करूँ इंटरसेप्ट की तो log k की वैल्यू क्या आती है मेरे पास यहाँ से 2.505, और वही आपसे पूछा कि value 1 by n and log k are respectively, तो मेरे पास जो ऑप्शन नंबर 2 है वो क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही होगा, करेक्ट ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 44 पे आते हैं। Sulphanilic acid gives esterification test for carboxylic. नहीं, ये स्टेटमेंट गलत है। कोई सल्फानिलिक एसिड कौन सा होता है, इस टाइप का एक एसिडिक ग्रुप आपके पास मॉलिक्यूल होगा और NH2, और ये क्या करते हैं, प्रोटॉन को एक्सचेंज कर लेंगे तो कुछ ही ऐसे एग्जिस्ट करता है NH3+। तो ये जो होगा आपके पास, ये कोई भी एस्टेरिफिकेशन टेस्ट नहीं देगा, क्योंकि तो सिंपल फॉर्मूला बेस ही चीज है। अगर आप उस कंपाउंड का फॉर्मूला पता है तो आपको वैसे ही आंसर पता हो जाएगा कि कार्बोक्सिलिक टेस्ट नहीं, ये कार्बोक्सिलिक का जो एस्टेरिफिकेशन टेस्ट है वो नहीं देगा। अब वो कह रहे हैं कि sulphanilic acid gives red colour in LE test for extra element detection. देखो अब इसके अंदर एक्स्ट्रा एलिमेंट कौन हो गया, नाइट्रोजन हो गया, सल्फर हो गया, कार्बन तो है ही साथ में। तो जब इसका LE solution हम बनाएंगे तो इसके अंदर कंपाउंड आएगा NaSCN, ठीक है। इसकी जब NaSCN की जब हम रिएक्शन कराते हैं FeCl3 के साथ, ठीक है, तो उसके अंदर क्या आएगा आपके पास, एक कॉम्प्लेक्स बनता है FeSCN thrice. ये जो कॉम्प्लेक्स बनता है इसका रेड कलर होता है, ठीक है। तो रेड कलर होगा तो मतलब बिल्कुल जो सल्फानिलिक एसिड है उस LE test कैसा देगा, रेड कलर देगा। तो स्टेटमेंट 2 बिल्कुल सही है, स्टेटमेंट 1 कैसी है मेरे पास, इनकरेक्ट है। तो ये तो इनकरेक्ट है और ये मेरे पास सेकंड स्टेटमेंट क्या है, करेक्ट है। तो जो इसका आंसर आएगा आपके पास वो आ जाएगा option number 1। Statement 1 is incorrect but statement 2 is correct, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, question number 45, gypsum is used for making fire proof wall boards, ठीक है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट आपके पास ये, क्योंकि देखो जिप्सम का फॉर्मूला क्या होता है, CaSO4.2H2। इसके अंदर जो हाइड्रेटेड वाटर मॉलिक्यूल्स होते हैं उसकी वजह से इसको हम जो फायर प्रूफ वॉल बोर्ड्स वगैरह बनाते हैं, जो हम घर में डेकोरेशन आइटम्स वगैरह बनाते हैं, उनके अंदर हम इसको यूज करते हैं। तो इसको जिप्सम को हम बोलते हैं फायर रेजिस्टेंट, जिप्सम को हम बोलते हैं फायर रेजिस्टेंट, क्योंकि इसके अंदर हाइड्रेटेड वाटर मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं। अब बात करते हैं रीजन की। रीजन में क्या है कि gypsum is unstable at high temperatures, ठीक है। अगर जिप्सम, देखो जिप्सम आपके पास CaSO4.2H2, इसको हम हीट करते हैं तो आपने रिएक्शन पढ़ी भी होगी, ये प्लास्टर ऑफ पेरिस के अंदर कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है, प्लास्टर ऑफ पेरिस के अंदर क्या हो जाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा। इसका मतलब रीजन तो सही है, अनस्टेबल है, लेकिन इसका जो एक्सप्लेनेशन है वो सही नहीं, क्योंकि ए भी अपने आप में सही है और आर भी सही है, लेकिन जो रीजन इसका है वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है उसके लिए। ठीक है, तो आपका आंसर कौन सा आएगा इसका, option number. Next question number 46, coordination chemistry का आइसोमेरिज्म बेस्ड क्वेश्चन है। अब देखो आपको पता है कि जो बाकी अगर मैं बात करता हूँ MA5B या फिर MA6 type के जो कॉम्प्लेक्स है, ये तो आइसोमेरिज्म दिखाएंगे नहीं, लेकिन जो ये कॉम्प्लेक्स आपके पास, क्योंकि NO2 group जो है उसकी वजह से उसमें लिंकेज आइसोमेरिज्म आ जाएगी। तो पहली बात तो इसका ऑप्शन कौन सा ठीक होगा, फोर्थ। तो इसके जो आइसोमर बनेंगे कौन कौन से बन जाएंगे आपके पास, इस टाइप के दो आइसोमर बन जाएंगे। एक तो यही आइसोमर बनेगा और दूसरा आइसोमर क्या बन जाएगा आपके पास इसके केस में, CO NH3 5 ONO, कि मतलब एक बार ये जो ग्रुप है ये नाइट्रोजन से अटैच हो जाए और एक बार आप ऑक्सीजन से क्या करें, अटैच कराएं उसको। तो ये कौन सा आइसोमर बनेंगे, लिंकेज आइसोमर, लिंकेज आइसोमर। ठीक है, इसका ऑप्शन कौन सा आएगा आपके पास, करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर 4। ठीक है, अब चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 47, बेंजीन की रिएक्शन है, सिंपल सी रिएक्शन है, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन जो रिएक्शन हम पढ़ते हैं बेंजीन के हाइड्रोकार्बन चैप्टर से, ये वही रिएक्शन दे रखी है। तो इस रिएक्शन में सबसे पहले तो क्या होगा आपके पास, एक कार्बोकैटायन का जनरेशन होगा, मतलब एक इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर पहले जनरेट होगा, उसके बाद जो बेंजीन आएगी वो उस पर रिएक्शन करेगी। तो फर्स्ट स्टेप में तो क्या होगा, हम क्या करेंगे, इलेक्ट्रोफाइल का जनरेशन, इस टाइप से एक इलेक्ट्रोफाइल आपके पास बनेगा। अब आपको पता है कि पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे आएगा क्योंकि ज्यादा स्टेबल होगा टर्सरी कार्बोकैटायन। सेकंड केस में आएगी बेंजीन इस पर अटैक करने के लिए और यहाँ से इस पे अटैक करेगी इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन, और इस टाइप से एक नया बॉन्ड बनेगा इनके बीच में, इस पे आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज और ये ग्रुप भी इस पे अटैच है और यहाँ पे आ जाएगा पॉजिटिव, और यहाँ पे एक हाइड्रोजन है। अब सेकंड स्टेप में क्या होगा, जो F- घूम रहा है वो यहाँ से हाइड्रोजन को उठाएगा, ये अपने इधर शिफ्ट करेगा और जो बेंजीन रिंग है दोबारा से एरोमेटिसिटी को रिगेन कर लेगी। ठीक है, तो ऐसा कुछ आपके पास बन जाएगा, ये आपके पास मॉलिक्यूल बन जाएगा। ठीक है, तो इसका जो आपके पास ऑप्शन आएगा ऑप्शन नंबर 1 जो है वो बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1। सिंपल सी रिएक्शन थी, पहले आपको इलेक्ट्रोफाइल क्रिएट करना था, उसके बाद बेंजीन की इलेक्ट्रोफाइल से रिएक्शन होगी और आपके पास एक प्रोडक्ट बन जाएगा। ठीक है, तो एक्स आपके पास ये होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 48। 48 में आपको बोल रहे हैं कि जो टू स्टेटमेंट दे रखी है, A and R based question है। Alpha halo carboxylic acids on reaction with dilute ammonia gives good yield of alpha amino carboxylic acid. हाँ बिल्कुल सही बात है। जैसे अगर मैं बात करता हूँ, कोई मैंने दे दिया आपको कार्बोक्सिलिक एसिड, ठीक है, आपको पता है कि जब इस पर हम रेड फॉस्फोरस डालते हैं और ब्रोमीन की प्रेजेंस में, तो इसका अल्फा हेलोजिनेशन होता है। यहाँ पे एक Br group लग जाएगा और COO और यहाँ पे आ जाएगा OH। इसको क्या बोल देंगे हम, अल्फा हेलो कार्बोक्सिलिक एसिड। इसकी जब हम रिएक्शन कराते हैं NH3 के साथ, ठीक है, तो SN2 type की रिएक्शन होगी, तो ये कुछ मॉलिक्यूल जो होगा वो इस टाइप से कन्वर्ट होगा, तो यहाँ पे बन जाएगा NH2। ठीक है, ये अल्फा कार्बन इसको हम क्या बोलेंगे, अल्फा, इसको बोल देंगे हम alpha amino acid, alpha amino acid. तो ये स्टेटमेंट याद रख तो बिल्कुल सही है। अब वो कह रहा है कि आपके पास कि जो अमीन्स की यील्ड है वो बड़ी पुअर होती है अगर हम अल्काइल हैलाइड से बनाते हैं। हाँ, ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही बात है, क्योंकि देखो अगर मैं बात कराता हूँ किसी अल्काइल हैलाइड पे मैं NH3 का अटैक कराता हूँ, तो ये न्यूक्लियोफाइल काम करेगा, रिएक्शन होगी आपके पास। तो पहले स्टेप में बनेगा यहाँ पे RNH2। अब R group आने की वजह से इस NH2 group की न्यूक्लियोफिलिसिटी और भी ज्यादा बढ़ जाएगी, तो जो ये आपके पास फर्दर रिएक्शन होना स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, तो ये बन जाएगा आपके पास यहाँ से सेकेंडरी अमीन। अब सेकेंडरी अमीन और भी ज्यादा रिएक्टिव होगा, या मैं बोलूँ कि और भी ज्यादा न्यूक्लियोफिलिक होगा। ठीक है, तो आपके पास ये टर्सरी अमीन में कन्वर्ट हो जाएगा और लास्ट में आपके पास क्वाटनरी अमोनियम सोल्ट्स बन जाएंगे आपके पास। ठीक है, इसका मतलब आपको बनाने तो गए थे आप एक अमीन, लेकिन आपको तो पूरा मिक्सचर बन जाएगा। इसका मतलब किसी एक पर्टिकुलर अमीन की जो यील्ड आएगी वो बहुत ही पुअर आएगी आपके पास। ठीक है, तो मतलब आपके पास जो ए स्टेटमेंट है वो बिल्कुल सही है। ठीक है, उसके बाद जो स्टेटमेंट अगर हम आगे बात करते हैं, क्या है कि रीजन में amino acids exist in zwitterion form in aqueous medium. तो जो आपके पास अमीनो एसिड्स हैं, जैसे अगर मैं बात करता हूँ ये अमीनो एसिड हमने जो यहाँ पे बनाया इसी को मैं ले लेता हूँ, इसी अमीनो एसिड को। तो जब भी एक्वस मीडियम में डालोगे तो ये क्या करेंगे आपके पास COOO- और यहाँ से NH3+ form में एग्जिस्ट करेंगे। इसको हम बोलते हैं ज्विटर आयंस। इसको हम क्या बोलते हैं, ज्विटर आयंस। ठीक है, तो मतलब आपका रीजन भी सही है और जो असर्शन है वो भी बिल्कुल ठीक है। ठीक है, इसका जो आपके पास आंसर आएगा कौन सा हो जाएगा, option number both A and R correct and R is the correct explanation of A. ठीक है, आपके पास आंसर कौन सा आ जाएगा, 3, ऑप्शन नंबर 3। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Question number 49, the graph is represent the following reaction. SN1 reaction का ग्राफ है, देखो ये, क्योंकि आपको पता है कि जो आपके पास ये दे रखा है लाइट, टर्सरी हैलाइड है, बेंजीन रिंग लगा रखी है इस पे 3। तो इससे जो पहले स्टेप में आपको पता है SN1 reaction में क्या होगा, सबसे पहले ये बॉन्ड टूटेगा तो यहाँ पे बहुत स्टेबल कार्बोकैटायन बनेगा क्योंकि ये हाईली रेजोनेंस स्टेबलाइज रहेगा। ठीक है, उसके बाद OH- का इस पे अटैक होता है और ये प्रोडक्ट आपके पास इस टाइप से बन जाएगा। अब SN1 reaction आपको पता है कि जो रेट डिपेंड करती है मेरे पास वो सिर्फ और सिर्फ जो एल्काइल हैलाइड्स है उसके ऊपर रेट डिपेंड करेगी। तो हम क्या लिखेंगे, concentration of PH3CCl, इस पर डिपेंड करेगी, ठीक है। अब OH की कंसंट्रेशन पर तो ये इंडिपेंडेंट रहेगी, ठीक है, और ये जो ग्राफ बनेगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल ग्राफ है, तो इसमें एक ही ग्राफ ऐसा है आपके पास जो ऑप्शन नंबर 1 है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, ऑप्शन नंबर 1। SN1 reaction का ग्राफ था, आपको पता है कि SN1 में जो रेट ऑफ रिएक्शन होती है वो सिर्फ और सिर्फ आपके जो रिएक्टेंट आपने लिया या जो अल्काइल हैलाइड लिया उसके कंसंट्रेशन पर डिपेंड करती है और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल करती है, तो ग्राफ आएगा आपका ऑप्शन नंबर 1, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 50 पे मूव करते हैं। कार्बोनिल कंपाउंड्स की रिएक्शन है, तो कार्बोनिल कंपाउंड की रिएक्शन में क्या होगा, आपके पास इस जो पहला स्टेप आएगा कार्बोनिल ग्रुप से रिएक्ट करेगा। तो सबसे पहले तो सोडियम बाइसल्फाइड से इसकी रिएक्शन होगी। आपको पता है कि जब उसमें हम एसिडिक मीडियम डाल देंगे वापस से डाइल्यूट HCl, तो वापस से उसका हाइड्रोलिसिस हो जाता है। और अगले स्टेप में आपके पास NaCN डाल रखा है, तो पहले केस में क्या बन जाएगा, साइनोहाइड्रिन। फर्स्ट केस में तो आपके पास बन जाएगा COH, यहाँ पे H है और ये आ जाएगा आपके पास Cl, ठीक है, साइनोहाइड्रिन, ये बन जाएगा आपका A। अब आपको पता है कि जब CN group जो होता है, नाइट्रिल ग्रुप जो होता है, अगर उसको मैं LiAlH4 से रिड्यूस कराता हूँ, LiAlH4 से, तो उसके रिडक्शन से जो मेरे पास बनेगा वो बनती अमीन्स, ठीक है। तो एक तो कंपाउंड ये बन जाएगा, COH आ जाएगा इधर, ठीक है, और आपके पास ये NH2 आ जाएगा और यहाँ पर लग जाएगा हाइड्रोजन। और दूसरा आपके पास दे रखा है HCl और H2O, तो ये तो मेरे पास B हो जाएगा। और साइनाइड के हाइड्रोलिसिस से क्या बनता है, कार्बोक्सिलिक एसिड, COH आ जाएगा, C double bond O OH, और यहाँ पे आ जाएगा, ये आ जाएगा C। तो मेरे पास अब देखते हैं कौन से प्रोडक्ट हैं ये। तो ऑप्शन नंबर 1 जो मेरे पास है वो बिल्कुल सही है, क्योंकि सारे प्रोडक्ट्स A और B C को फॉलो कर रहा है, ठीक है। तो आपको पता है कि नाइट्रिल के जो अगर हम LiAlH4 से रिडक्शन कराते हैं तो प्राइमरी अमीन्स बनती है, और दूसरा अगर मैं उसका हाइड्रोलिसिस कराता हूँ, कंप्लीट हाइड्रोलिसिस, तो मेरे पास क्या होगा, कार्बोक्सिलिक एसिड बन जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 51 पे। The spin only magnetic moment of manganese का कॉम्प्लेक्स दे रखा है आपको। आपको पता है कि जो H2 है वो तो एक न्यूट्रल लिगेंड है आपके पास, उस पर तो कोई चार्ज है नहीं। इसका मतलब यहाँ पे अगर मैग्नीज पे मैं देखता हूँ तो उस पर क्या है मेरे पास +2 चार्ज होगा। मैग्नीज की अगर मैं कॉन्फ़िगरेशन लिखता हूँ तो आपके पास होती है वो 3d5 4s2। अगर मैं Mn +2 की लिखता हूँ तो वो बन जाएगा मेरे पास 3d5, ठीक है, तो बन जाएगा मेरे पास 3d5। अगर स्पिन ओनली पूछ रहा है, इसका मतलब यहाँ पे नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने आएंगे, नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन वो हो जाएंगे 5। अगर मैं मैग्नेटिक मोमेंट निकालता हूँ स्पिन ओनली तो वो हो जाएगा, आपको पता है फॉर्मूला उसका n into n plus 2 Bohr magneton, तो ये आ जाएगा 5 इंटू 5 प्लस 2 का अंडर रूट बोर मैग्नेटॉन, तो ये बन जाएगा नियरली 5.91 BM, तो नियरली एफ की वैल्यू आ जाएगी आपके पास 6। इसका जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, 6, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर 52। अब देखो ये भी एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है। इसमें जो कॉपर मैटे की अगर मैं बात करूं वो यूजुअली कॉपर सल्फाइड और उसके अंदर होता है आपके पास आयरन सल्फाइड, ठीक है। लेकिन ये भी तो किसी और के अंदर पाया जाएगा तो उसमें CuCO3 भी होता है और Cu2S भी रहेगा और Cu2O भी रहेगा, लेकिन जो FeO है वो इसके अंदर नहीं मिलेगा आपके पास। तो 1 A B और C तीन मेंबर होंगे जो कॉपर मैट्रिक के अंदर मिलेंगे, तो इसका आंसर आएगा आपके पास 3, ठीक है। एनसीईआरटी का फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है, ये भी सिंपल सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट आते हैं हम 53 पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 53 में सॉलिड स्टेट का क्वेश्चन है। उसने बोला कि मेटल M है जो टू लैटिस में क्रिस्टलाइज कर रहा है, face centred lattice, face centred cubic and body centred cubic, उनकी डेंसिटी का आपसे रेशियो पूछा है, ठीक है। तो आपको पता है किसी भी आयनिक सॉलिड के लिए डेंसिटी जो होगी वो होगी, इस टाइप का फॉर्मूला आता है, इसमें M molar mass होता है, Z आपके पास नंबर ऑफ एटम्स होते हैं उस लैटिस के अंदर, N Avogadro number है, A के आपके पास एस लेंथ, और Z की वैल्यू जो 2 होती है वो तो होती है बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक के लिए, और Z की वैल्यू 4 होती है आपके पास FCC के लिए, ठीक है। क्लियर है। अब एज लेंथ आपको ऑटोमेटिक दे रखी है और आपसे डेंसिटी का रेशियो पूछ रहा है, ठीक है। डेंसिटी का रेशियो निकालते हूँ और रेशियो पूछा आपसे FCC to BCC, density of FCC upon density of BCC, ठीक है। इसको बनाते हैं तो 4 इंटू एम अपॉन NA को बिल्कुल सेम रखता हूँ। अब उसी केस में जो अगर आपको बोला है कि FCC के लिए दे रखा है तो 2 की पावर 3 ये हो जाएगा Na into 2.5 की power 3 divided by 2 into M। इस पूरे को बस सोल्व करना था आपको। सोल्व करने के बाद इनका रेशियो आएगा नियरली, अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ डेंसिटी ऑफ FCC का और डेंसिटी ऑफ जो BCC है, इनका जो रेशियो आएगा वो नियरली 4 के बराबर आएगा। जो इसका आंसर होगा आपके पास वो क्या होगा, 4, ठीक है। इस केस में सिंपल था, बस फॉर्मूला आपको पुट करना था, एज लेंथ भी आपको दे रखी है और सिंपल रेशियो निकालना था। अब मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 54 पे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 54 में देखो क्या है आपके पास, 20% of acetic acid is dissociated. भाई एसिटिक एसिड डिसोसिएट हो रहा है आपके पास, पहले रिएक्शन लिख लेते हैं इसके, ठीक है। अब वो करेंगे 20% डिसोसिएट हुआ है, तो देखो ऐसे क्वेश्चन में आपने सॉल्यूशन चैप्टर में पढ़ा होगा वांट ऑफ फैक्टर, तो यहाँ पे जो वांट ऑफ फैक्टर वो क्या आएगा आपके पास, आइटा इक्वल टू 1 प्लस अल्फा या I equal to 1 plus alpha. तो ये आई की वैल्यू बनेगी यहाँ से ये बन जाएगी कि 0.2 है 20%, तो ये आ जाएगी आपके पास 1.2। तो वांट ऑफ फैक्टर की वैल्यू आ गई मेरे पास 1.2। अब आपसे पूछा है उसने डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट, तो मतलब डेल्टा TF आपसे पूछ रहा है, उसका फॉर्मूला क्या होता है, I into KF into molality, ये फॉर्मूला होता है।
KF आपको दे रखा है, आई की वैल्यू आपको पता चल गई। अब हमें सिर्फ मोलैलिटी चाहिए। मोलैलिटी के लिए हम क्या करेंगे, मोलैलिटी का फॉर्मूला क्या होता है, moles of solute divide by mass of solution. वैसे हम केजी में लेते हैं, अगर ग्राम में होगा तो हम क्या करेंगे, ऊपर 1000 से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो इसके मोल्स, इसकी मोलैलिटी निकालते हैं, 5 upon acetic acid. Acetic acid का मॉलिक्यूलर मास क्या हो जाएगा, 60,000, और ये आपको दिया 500। तो इसको अगर आप सोल्व करोगे तो ये वैल्यू नियरली आ जाएगी। अगर हम देखें तो इसको ये कट जाएगा 2 पे 1/6, यहाँ पे पुट करना है बस हमें। KF value दे रखी 1.86 इंटू 1/6, तो डेल्टा TF मेरे पास आ जाएगा। इसको पूरा सोल्व करने पे 3 पॉइंट, इसको सोल्व करने पे आएगा ये 0.372। इसको हम ऐसा लिख सकते हैं जिस फॉर्मेट में पूछ रहा है, 372 इंटू 10 की पावर -3, ठीक है। तो आंसर आ जाएगा मेरे पास 372, ठीक है, 372, ये इसका आंसर आ जाएगा। क्लियर है? सिंपल सॉल्यूशन चैप्टर क्वेश्चन था। 55 को डिस्कस करते हैं। इसमें आया कि आपका the molality of a 10% volume by volume solution of diammonium Br2 in CCl4। तो पर लिखते हैं इसका मतलब क्या है, भाई 10% वॉल्यूम बाय वॉल्यूम का मतलब क्या होगा, 10 ml of Br2 is present in 100 ml of solution, ये इसका मीनिंग होगा। अब आपको पता है कि जो वॉल्यूम ऑफ सोल्यूट है वो है आपके पास 10 ml, तो वॉल्यूम ऑफ सोलवेंट कितना आएगा, सोलवेंट यहाँ पे CCl4 है तो वो 90 ml आ जाएगा। इससे मैं इसका मास निकाल लूँ, मास क्या होगा, वॉल्यूम मल्टीप्लाई बाय डेंसिटी, तो 10 मल्टीप्लाई बाय 3.2, ये तो हो जाएगा 32 ग्राम, ठीक है। इसका जो मेरे पास मास आएगा वो कितना आएगा, 90 मल्टीप्लाई बाय 1.6, तो ये आ जाएगा 144 ग्राम। अब मोलैलिटी का फॉर्मूला लगाना मैं सिंपल, तो 32 मोल्स चाहिए, मोलर मास Br2 का मैं ऑलरेडी दे रखा है 160 मल्टीप्लाई बाय 1000 अपॉन ये हो जाएगा 144। तो इसको सोल्व करने पे जो मेरे पास वैल्यू आएगी वो आएगी 1.39, 1.39 ऐसे चाहे इसको लिख लो मोल पर केजी, ठीक है। अब आपसे जो इसमें वैल्यू निकलवाई है तो उसने साथ में लिखा है, तो इसको मैं ऐसा लिख दूं 139 इंटू 10 की पावर -2, ठीक है। तो मेरे पास जो आंसर आ रहा है वो आ रहा है इसका 130, ठीक है। तो ये कंसेंट्रेशन बेस्ड क्वेश्चन था आपके पास सिंपल। अब मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 56, ठीक है। इसमें कह रहा है कि 0.3 gram of ethane undergoes combustion in at 27 degree Celsius in bomb calorimeter, ठीक है। तो आपके पास अगर मैं लिखूं यहाँ पे मोल्स ऑफ इथेन कितना आएगा, इथेन का मोलर मास कितना होता है C2H6, तो इसका मोलर मास आ जाएगा मेरे पास 30 ग्राम, तो 0.3 डिवाइड बाय 30, तो ये आ जाएगा मेरे पास 0.01।
आपको जो टेम्परेचर का राइज है डेल्टा टी वो भी दे रखा है 0.5 डिग्री सेल्सियस, और आपको इसके लिए हीट कैपेसिटी भी दे रखी है पूरे कैलोरीमीटर सिस्टम की, वो है 20 किलो जूल पर कैल्विन, ठीक है। तो मैं यहाँ से देखो बॉम्ब कैलोरीमीटर कांस्टेंट वॉल्यूम पे ऑपरेट होता है, तो सबसे पहले मेरे पास क्या निकलेगी, हीट एट कांस्टेंट वॉल्यूम, ये होता है NCV delta T. इसको पुट करते हैं यहाँ पे 0.01 multiply by 0.5 multiply by 20 kilo joule, ठीक है। तो ये जो मेरे पास आएगी ये क्या आ जाएगी मेरे पास, जो आपके पास हीट एट कांस्टेंट वॉल्यूम, इसको सोल्व करोगे तो ये वैल्यू आ जाएगी आपके पास 1000, ठीक है, 1000 किलो जूल। क्लियर है, तो कोई डाउट तो नहीं। अब उसमें आपके पास आपको दूसरी चीज क्या पूछी है, heat evolve during combustion of ethane at constant pressure, तो मतलब आपसे क्यूपी या फिर डेल्टा एच पूछ रहा है। रिलेशन क्या होता है इनके बीच में, QP equal to QV plus delta NG RT, ठीक है। अब देखो हीट रिलीज होगी तो साइन क्या आएगा सर, नेगेटिव आएगा। अब नहीं भी लगाएंगे तो हमें पता है कि साइन कैसा आएगा, नेगेटिव होना चाहिए क्योंकि हीट रिलीज होगी किसी भी चीज की कंबशन से। अब मुझे इस रिएक्शन के लिए यहाँ पे डेल्टा एनजी चाहिए, तो उसके लिए मुझे रिएक्शन लिखनी पड़ेगी कि C2H6 का combustion plus O2, after reaction आएगा CO2 और साथ में आ जाएगा H2। अब 2 CO2 लिख दो रिएक्शन बैलेंस करने के लिए 3H2O, तो ये हो गया 2 × 2 4O और ये 3 7, तो ये आ जाएगा मेरे पास इधर 7/2O। तो इस रिएक्शन के लिए जो डेल्टा एनजी आएगा वो कितना आ जाएगा, अब देखो H2 किसमें रहेगा, लिक्विड स्टेट में रहेगा क्योंकि टेम्परेचर 27 डिग्री सेल्सियस है, तो 2 - 1 + 7/2, तो ये मेरे पास आ जाएगा -5/2, या फिर इसको मैं लिखता हूँ -2.5, ठीक है, -2.5। क्लियर। अब उसके बाद देखो क्या होगा आपके पास, अगर मैं बात करता हूँ इसके लिए तो यहाँ से अगर मैं इस वैल्यू पुट करनी है आपको और कुछ नहीं है, 1000 आपको दे रखा है, इसका साइन कैसा रहेगा, नेगेटिव रहेगा, प्लस डेल्टा एनजी कितना रहेगा 5/2 इंटू are 8.314, और टेम्परेचर आपको दे रखा है 27, हो जाएगा 300, ठीक है। वैसे इसको जब आप सोल्व करोगे डाटा को तो ये वैल्यू निकल के आएगी नियरली -1106, ठीक है। तो अब नेगेटिव का तो कोई लॉजिक है नहीं, तो ये जो वैल्यू आएगी वो कितनी आ जाएगी आपके पास, आंसर कितना आ जाएगा 1006, ठीक है। तो ये इसका आंसर आएगा किलो जूल पर मोल, ठीक है, क्लियर है। उसके बाद चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 57, इसमें आएगा 1 × 10⁻⁵ molar AgNO3 is added to 1 litre of saturated solution of AgBr, ठीक है। और आपसे इसमें लास्ट में पूछा है कंडक्टिविटी ऑफ this solution. तो देखो मान लो कोई आपके पास एक सॉल्यूशन है AgBr का, सैचुरेटेड सॉल्यूशन है, तो आपके पास कुछ ऐसा एग्जिस्ट करेगा Ag plus plus Br minus की फॉर्म में, ठीक है। इसकी सोल्युबिलिटी यहाँ पे S होगी और यहाँ पे क्या होगी S। इसके अंदर डाला आपके पास AgNO3 जो कि है 1 इंटू 10 की पावर -5 मोलर। अब जब ये जाएगा तो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है, तो यहाँ से अगर मैं लिखूं तो Ag plus की जो अमाउंट आएगी AgNO3 से वो कितनी आएगी, 10 की पावर -5, NO3 की भी कितनी आएगी, 10 की पावर -5, ठीक है। तो ये जो Ag जाएगा तो यहाँ पे जो मेरे पास नेट अमाउंट आएगी वो क्या आएगी, S plus 10 की पावर -5, ठीक है। अब उसके बाद हम इसके लिए KSP का फॉर्मूला लिखते हैं AgBr के लिए, KSP of AgBr वो होता है concentration of Ag plus into concentration of Br minus, ठीक है। तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, S plus 10 की पावर -5, और आपके पास इधर आ जाएगा S, ये वैल्यू दे रखी है आपको 4.9 इंटू 10 की पावर -13, ठीक है। अब इसको अगर हम क्या करते हैं, देखो आपको पता है कि जब एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट आप डालोगे उसकी जो कंसंट्रेशन आएगी Ag plus की वो ज्यादा आएगी as compare to whole of AgBr। तो यहाँ से मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको नियरली 10 की पावर -5 लिख सकता हूँ, क्योंकि जो पूरा कॉन्ट्रीब्यूशन आएगा Ag plus का वो तो AgNO3 से आएगा। तो यहाँ पे मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ S equal to 4.9 into 10 की पावर -13। तो S की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी 4.9 इंटू 10 की पावर -8, ठीक है। ये डायरेक्ट लिख सकता हूँ कि मैं Br minus की अमाउंट भी आ गई मेरे पास 4.9 इंटू 10 की पावर -8। जो सोल्युबिलिटी होती है उसकी यूनिट होती है मोलर, ठीक है, मोलर मतलब मोल पर लीटर। लेकिन जो आपके पास यहाँ पे कापा निकालना है वो पर मीटर के हिसाब से निकलेगा, तो हमें क्या करना पड़ेगा, सभी की कंसंट्रेशन को यहाँ पे मीटर क्यूब के हिसाब से कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ कंसंट्रेशन ऑफ Ag plus, वो आई थी 4.9 इंटू 10 की पावर -8, ये तो निकाल लिया आपने, प्लस 10 की पावर -5 जो AgNO3 से आई, तो ये नियरली 10 की पावर -5 मोलर होगी, या फिर हम क्या लिख दूं 10 की पावर 5 मोल पर लीटर। इसको अगर हम मीटर क्यूब में बदलेंगे तो कितना बन जाएगा, 10 की पावर -2 मोल पर मीटर क्यूब, ठीक है। उसके बाद कंसंट्रेशन मुझे निकालनी Br minus की, वो भी कितनी आ जाएगी, अभी निकाल लिया हमने 4.9 इंटू 10 की पावर -8 मोलर, या फिर 4.9 इंटू 10 की पावर -5 मोल पर मीटर क्यूब। सिमिलरली अगर NO3 minus की बात करूं, ये भी कितना आएगा, 10 की पावर -5 मोलर या फिर 10 की पावर -2 मोल पर मीटर क्यूब, ठीक है। अब पूरे सॉल्यूशन का आपको कापा निकालना, अब सबके लिए हम ऐड करेंगे, वो किसके बराबर आएगा, kappa of Ag plus plus kappa of Br minus plus kappa of NO3 minus, ठीक है। बस वैल्यूज पुट करनी है अब इसके अंदर हमें। अगर हम देखते सबको कापा की वैल्यू अगर मैं निकालता हूँ तो सब पहले बार एक बार इनके लिए इंडिविजुअल निकाल लेते हैं सबके लिए। तो जैसे मैं इसके लिए देखता हूँ कापा ऑफ Ag plus, वो कितना आ जाएगा आपके पास 10 की पावर -2 इंटू 6 इंटू 10 की पावर -3, तो ये बन जाएगा मेरे पास 6 इंटू 10 की पावर -5। अब आपको आंसर चाहिए 10 की पावर -8 के टर्म्स में, तो यहीं पे सोल्व कर लेते हैं, तो ये बन जाएगा -8, ठीक है। उसके बाद कापा निकालते हैं Br minus का, वो आ जाएगा 4.9 इंटू 8 इंटू 10 की पावर -3 इंटू 10 की पावर -5। इसको सोल्व करता दिया था 39.2 इंटू 10 की पावर -8। ठीक है, ये तो डायरेक्ट अपने पास कन्वर्ट हो गया। उसके बाद आपके पास निकालना हमें NO3- के लिए, उसके लिए डाटा आपको दे रखा है। ये तो 10 की पावर -5 आई थी, मल्टीप्लाई करेंगे इसको हम, एक मिनट, ये मीटर क्यूब में आई थी, 10 -2 आई थी, 10 की पावर -2 इंटू 7 इंटू 10 की पावर -3, ये बनेगा 7 इंटू 10 की पावर -5, 8 की टर्म्स में आ जाएगा 7000 इंटू 10 की पावर -8। अब सबके कापा को हम ऐड कर देते हैं तो वो कितना बन जाएगा, 6000 प्लस 7000 प्लस 39.2 इंटू 10 की पावर -8। तो ये जो आंसर आएगा आपके पास ये आएगा 13039.2 इंटू 10 की पावर -8, ये आंसर बनेगा। ठीक है, तो इसका जो नियरली आंसर आ जाएगा वाला 13039, ये आंसर इसका आना चाहिए। ठीक है, थोड़ा सा लेंथी न्यूमेरिकल था, थोड़ी सी कैलकुलेशन भी है, लेकिन वैसे सिंपल सी चीजें पूछी थी आपसे। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें पूछा आपसे कायरल कार्बन के बारे में पूछ रहा था। आपको पता है कि जिस भी कार्बन के ऊपर चारों ग्रुप आपके पास डिफरेंट होते हैं तो वो कैसा कार्बन होता है, कायरल कार्बन होता है। तो इसमें तो हम मॉलिक्यूल में बात कर लेते हैं, इसमें देख के ही देखो, इसमें अगर हम बात करते हैं तो ये जो कार्बन मेरे पास है ये भी कायरल कार्बन होगा क्योंकि चारों ग्रुप डिफरेंट है। ये कार्बन भी कायरल है, इस कार्बन की बात करूँ ये कार्बन भी कायरल है। ठीक है, तो आपके पास चार ग्रुप तो ये हो गए। इसके अलावा अगर हम देखें किसी को, तो अगर मैं देखता हूँ इस कार्बन को, ये कार्बन भी कायरल होगा और ये कार्बन मेरे पास कैसा होगा, कायरल। तो जो total number of chiral carbon आएंगे, या हम जिसको एसिमेट्रिक कार्बन एटम बोल रहे हैं, कायरल बोल लो या फिर आप एसिमेट्रिक कार्बन एटम्स बोल लो, वो कितने हो जाएंगे आपके पास, 6। तो आंसर कितना आएगा इसका, 6 आएगा। ठीक है, उस क्वेश्चन नंबर 59 डिस्कस करते हैं। उसमें आपने बोल दिया कि जो ए से बी है वो आपका zero order reaction, zero order reaction के जो रेट एक्सप्रेशन बनता है वो ये बनता है AT equal to KT। ठीक है, और हाफ लाइफ के लिए इसका फॉर्मूला क्या बनता है, A0 upon 2K। ठीक है, अब उसने आपसे पूछा ही है कि इसके लिए हाफ टाइम की वैल्यू दे रखी है 50 मिनट, ये ऑलरेडी आपको गिवन है कि time taken for the concentration of A to reduce to 1/4 of its initial value। तो पुट करते हैं इस इक्वेशन के अंदर, ये मेरे पास क्या बनेगा, A0 minus A0 by 4 equal to K, T को लिख दिया मैंने 1/4। इसको सोल्व करेंगे तो ये आ जाएगी 3 A0 by 4 equal to K T 1/4। यहाँ से अगर मैं टी 1/4 निकालना चाहूँ तो क्या आएगा, 3 A0 upon 4K। और यहाँ से अगर मैं टी हाफ निकालना चाहूँ वो क्या बनेगा मेरे पास, वो तो है ही already 50 minute equal to A naught upon 2K। तो ये इक्वेशन नंबर 1 मान लेता हूँ, ये 2 मान लेता हूँ, ठीक है। अगर हम 1 को 2 से डिवाइड करते हैं तो ये क्या बन जाएगा, T1/4 upon T half equal to 3 A naught upon 4K divide by A naught by 2K। बस इसको सोल्व करना है, इसको सोल्व करेंगे तो जो रेशियो आएगा वो नियरली 3/2 का आ जाएगा, और उसके बाद जो मेरे पास T1/4 आएगा वो कितना आ जाएगा, 3/2 मल्टीप्लाई बाई 50, तो आंसर आ जाएगा आपके पास 75, ठीक है। तो इसका जो आपके पास रिएक्शन के लिए जो टाइम लगेगा कंसंट्रेशन ऑफ ए को रिड्यूस करने के लिए 1/4 ऑफ इट्स वैल्यू, वो हो जाएगा 75, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब देखो इसमें पूछा among the following number of tranquilizer is are, ठीक है। तो ये भी आपका इंटीजर टाइप का क्वेश्चन था। इसमें देखो आपके पास जो ऑप्शन ए है, ये बी और ये सी, ये जो तीन आपके पास वो क्या होता है ट्रैंक्विलाइजर। ये जो अपन केमिस्ट्री और एवरीडे लाइफ पढ़ते हैं उसके अंदर एग्जांपल्स दिए हुए। तो इसका जो आंसर आएगा वो कितना आ जाएगा, सी, ठीक है। तो आपके पास ये था पूरा का पूरा डिस्कशन जो आपका 1 Feb का एग्जाम हुआ था शिफ्ट 2 का, ठीक है। Thank you.